Hello everyone, welcome to our channel Let's Practice तो नए वर्ट्स को नए तरीके से सिखने की कोशिस में हम सुनते हरोजिक कहानी और इस अपते की कहानी चल रही है आसिक की तो चलिए आगे सुनते है सच्चे आसिक कभी दुसरे के प्यार के मिडिल में दखल नहीं देता है वो भले अंदर से बर्ण हो रहे हो पर कोई उनसे गलत काम नहीं करवा सकता है उसे बहुत लेट से समझ आया कि उसका प्यार एक तरफा है पर इस वाज़े से उसने अपने करियर को गिरने नहीं दिया कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अगर लाइट में बल्क में दुखा जाए तो वो चुपचा बैठ जाते हैं और कोई भी काम करने से जी चुदाते हैं या मना कर देते हैं पर उस वक्त आपको मौन रहकर सब चीजों को अंदेखा कर खुद के डेवलप्मेंट में लग जाना चाहिए तो ये थी आज की स्टोरी फिर से सुनेंगे और देखते हैं आज हमने कौन से नए वर्ट सिखे पर उससे पहले अगर आपने इस स्टोरी की सुरुआत मिस की है तो मैं डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दे देता हूँ आप वहाँ से जाकर इस स्टोरी को फालो कर सकते है अगर आप इस चैनल में नए हैं या आप तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी नीचे लाल बटन दबा कर सब्सक्राइब करे और बेल आइकन भी दबा दे ताकि डेली दस बजे न्यू वोकैब के स्टोरी अपलोड होते ही मिल जाए तो चलिए दुबारा सुनते है सच्चे आसिक कभी दुसरे के प्यार के मीडिल में मेदल नहीं देते है वो भले अंदर से बर्ण हो रहे हो पर कोई उनसे सबॉर्ण नहीं करवा सकता है उसे बहुत लेट से समझाया कि उसका प्यार एक तरफा है पर इस वज़ासे उसने अपने करियर को प्लमेट होने नहीं दिया कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अगर लाइफ में बल्क में दुखा जाए तो वो चुपचाब बैट जाते हैं और कोई भी काम करने से बल्केट कर देते हैं पर उस वक्त आपको मौन रहकर सब चीज को कंडोन कर खुद के डेवलप्मेंट में लग जाना चाहिए तो चलिए अब आप लोग खुद से सारे वट का मतलब करनेट कीजिए मेडल मतलब दखल देना सबबन मतलब किसी से गलत काम करवाना उकसाना किसी को गलत काम करवाने के लिए प्लमेट मतलब तेजी से गिड़ना ठीक है? फॉल डाउन, डिकलाइन आप बोल सकते हैं बैलकेट मतलब जी चुराना किसी चीज को करने से मना करना मज़ा तो सब के साथ आता है Thank you, stay blessed, stay safe and keep learning